हेलो एवरीवन, तो देखो लास्ट वीडियो में मैं पहला क्वेश्चन करवाया था, दूसरा क्वेश्चन करवाया था और तीसरा क्वेश्चन से मैं करवाऊंगा बोला था। क्वेश्चन नंबर तीन, क्वेश्चन नंबर चार और क्वेश्चन नंबर पांच इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं और एकदम महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन नंबर तीन से हम लोग मैं चालू करता हूँ। क्या दिया, यदि tan inverse x plus sorry x minus one upon x minus two plus tan inverse x plus one upon x plus two is equal to pi by four हो तो एक्स का मान ज्ञात कीजिए। एक्स का मान ज्ञात करना है, ध्यान से देखना ना, एक्स का मान ज्ञात करना है इसमें। तो left hand side right hand side खेल नहीं खेलेंगे हम लोग। तो क्या लिखा है यहाँ पे ध्यान से देखिए, ये हो गया tan inverse x plus one, sorry x minus one है ना, क्या मैं प्लस से ज़्यादा ही प्यार करता हूँ तो फिर प्लस प्लस ही निकलता है, कोई बात नहीं, ह्यूमन एरर। तो ये हो गया plus tan inverse x plus one upon x plus two is equal to pi by four. ठीक है भाई, एक्स का मान हम लोगों को ज्ञात करना है। ठीक है, तो अगर आप लोग ध्यान से देखे होगे तो एक आप लोगों को फॉर्मूला लिखवाया था tan inverse a plus tan inverse b का, जिसमें दो कंडीशन होते हैं। तो मैं बाय डिफॉल्ट बोला था x into y less than one by default ले लेना। ठीक है, तो चलो इसमें वही वाला फॉर्मूला लगा रहा हूँ, tan inverse a plus tan inverse y. दो नंबर के क्वेश्चन में फॉर्मूला आप लोग को लिखाया था, उस वीडियो को जाके देखिए। तो क्या होता है, tan inverse a plus tan inverse y का फॉर्मूला यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कि tan inverse tan inverse a plus tan inverse sorry tan inverse x कर ले, एक्स कर ले, हाँ ठीक है, चलो एक्स में लिखाया था तो tan inverse x कर लेता हूँ। चलो ये tan inverse x plus tan inverse y is equal to is equal to होता है tan inverse x plus y upon one minus x into y. ये कब के केस में होता है, जब x इंटू वाई आपका ये जो है ना x इंटू वाई, ये x into y less than one होना चाहिए, लेस देन वन होना चाहिए। तो ठीक है, बाय डिफॉल्ट ये वाला कंडीशन हम लोग लेके चल रहे हैं, बाय डिफॉल्ट ये वाला कंडीशन लेके चल रहे हैं, ध्यान से बस देखते रहना। अब मैं इसमें फॉर्मूला लगाने जा रहा हूं, तो tan इनवर्स ये मेरा a हो गया, अगर आप लोग ध्यान से देख पा रहे होगे तो ये मेरा सॉरी x हो गया। मैं tan inverse a plus tan inverse b भी बोल सकते हैं, x और y की जगह तो कुछ भी रख सकता हूँ ना मैं, अगर a बोल रहा हूँ तो यहाँ पे a रख दूंगा, y की जगह b रख दूंगा। ठीक है, अभी तो मैं x लिया हूँ तो ये हो जाएगा x और ये हो गया y। तो चलिए फॉर्मूला लगा रहा हूँ tan inverse x plus tan inverse y का। तो हम लोग ध्यान से देखेंगे, आपका पूरा ध्यान यहाँ पे केंद्रित होना चाहिए। तो यहाँ पे मैं फॉर्मूला लगा रहा हूँ तो फॉर्मूला हो जाएगा tan inverse, tan inverse, okay sir, tan inverse, sir हम बताएं क्या, सर हम बताएं sir, tan inverse, tan inverse x plus y, x ये है, x ये पूरा मैं लिखा x प्लस वाई, वाई क्या है ये x plus one x plus two, ये हो गया x plus y upon upon one minus x into y. तो ये हो गया x into y, y क्या है, x plus one x plus two, ये is equal to, is equal to क्या है, pi by four, is equal to pi by four, ठीक है। चलो ये हो गया, और इसको यहाँ पर से, यहाँ पर से ब्रैकेट से बंद करना है। यहाँ पे रिप्रेजेंटेशन अच्छा होना चाहिए, बस रिप्रेजेंटेशन अच्छा होना चाहिए सबका। ये गजब है। चलो भाई दोनों पक्षों में टेन का मैं मल्टीप्लाई करूंगा तो टेन से टेन इनवर्स रफली कट गया और ये टेन पाई बाई फोर हो गया। या आप लोग रफली बोलते हैं कि टेन इनवर्स उधर जाके टेन हो गया। तो यहाँ पे देखो क्या बचेगा, यहाँ पे देखो क्या बचेगा, ये x minus one upon x minus two plus x plus one upon x plus two upon, बस ध्यान से बस देखते रहना, पूरा ध्यान इधर होना चाहिए, वन माइनस वन माइनस क्या है, x minus one x minus one upon x minus two multiply x plus one x plus two x plus two is equal to, ये क्या हो जाएगा टेन ना, टेन इनवर्स उधर जाके, रफ लैंग्वेज में बोल रहा हूँ मैं, टेन इनवर्स उधर जाके टेन पाई बाई फोर हो जाएगा, tan tan pi by four, और टेन पाई बाई फोर की वैल्यू तो अपन को मालूम है। तो यहाँ पे देखो क्या हो जाएगा, यहाँ पे अब मैं लघुत्तम निकालूंगा, लघुत्तम निकाला तो ये हो जाएगा x माइनस टू और ये x प्लस टू, ठीक है। अब लघुत्तम निकालना आना चाहिए, x minus two x minus two cancel हो गया तो x प्लस टू बचा, तो ये यहाँ पे x माइनस वन तो है ही और ये x प्लस टू आ गया, प्लस लघुत्तम निकाल रहा हूँ, x प्लस टू और x प्लस टू कट गया तो x माइनस टू बचेगा और यहाँ पे x प्लस वन है तो ये x प्लस वन और ये x माइनस टू, ये इतना बड़ा आ रहा है। अब ध्यान से देखो, ये ध्यान से देखो आंसर आ गया, तो ये हो गया वन माइनस वन माइनस, ध्यान से बस देखते रहेंगे। यहाँ पे क्या बचेगा, x minus one x minus one x plus one upon upon x minus two और ये x प्लस टू, ये हो गया is equal to tan pi by four one होता है, tan pi by four one होता है। अब इसको पूरे को सॉल्व करना है, अभी पूरे को सॉल्व कर रहा है, ठीक है। दिल्ली अभी बहुत दूर है भाई, ध्यान से देखते रहो, ध्यान से अगर आप, आप लोग देख रहे होगे तो अभी मैं पेन चेंज किया, पेन चेंज करता हूँ मैं, अब ध्यान से देखो, हाँ यहाँ पे देखो, इन दोनों को, इन दोनों को अगर आप लोग देख पा रहे होगे तो एक फॉर्मूला होता है a sorry a minus b into a plus b. यहाँ पे देखो मैं फॉर्मूला लिख रहा हूँ, a minus b into a plus b, ये हो जाता है a square minus b square, ये फॉर्मूला होता है। तो यहाँ पे देखो वही फॉर्मूला लग रहा है, a minus b a plus b, तो क्या हो जाएगा a square minus b square. A की जगह एक्स है, बी की जगह, अरे यहाँ पे नहीं लग रहा है, सॉरी यहाँ पे नहीं लग रहा है, यहाँ पे तो ए और बी, ये तो अलग अलग है, x माइनस ए और x माइनस बी, यहाँ पे ये दोनों अलग अलग है तो फॉर्मूला नहीं लगेगा, इस नीचे में लगेगा फॉर्मूला और यहाँ लगेगा। ध्यान से देखना, ध्यान से देखना, मैं जल्दबाजी में यहाँ पे बोल दिया, यहाँ पे तो गुणा होगा, यहाँ पे गुणा होगा। तो चलो ब्रैकेट ओपन कर रहे हैं, तो देखो गुणा कैसे करते हैं, आप लोग को मालूम है कि गुणा कैसे करते हैं, ध्यान से देखते रहना, आप लोग ध्यान से देखते रहो। देखो गुणा कैसे करते हैं, ये एक्स है ना, ये एक्स है, तो देखो एक्स का गुणा एक्स से होता है, फिर एक्स का गुणा टू से होगा, तो क्या हो जाएगा x square, x square plus two x. अब उसके बाद माइनस वन का गुणा एक्स से होगा, फिर माइनस वन का गुणा टू से होगा, तो minus one into x minus x minus x और माइनस वन इंटू टू ये माइनस टू, ये आ गया। क्लियर है। अब यहाँ पे, यहाँ पे सॉरी यहाँ पे तो फॉर्मूला नहीं लगेगा, यहाँ पे लगेगा, ओके, और यहाँ पे लगेगा, ठीक है, ऊपर में नहीं लगेगा, ठीक, माय मिस्टेक। अब इसमें भी हम लोग क्या मल्टीप्लाई करेंगे, तो x का गुणा x से और x का गुणा माइनस टू से, तो ये हो जाएगा x square minus two x plus, अब एक का गुणा x से और एक का गुणा माइनस टू से, तो ये हो जाएगा x माइनस टू, ये आया, ये आया। अब यहाँ पे लगेगा जो मैं सूत्र आप लोग को बता रहा हूँ ना, a minus b a plus b का फॉर्मूला। देखो a minus b a plus b, तो फॉर्मूला क्या हो गया, a square minus b square, a की जगह x है और b की जगह दो है, तो a square minus b square ये वाला फॉर्मूला लगा दो। तो ए स्क्वायर मतलब x का स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर मतलब दो का स्क्वायर तो ये चार हो जाएगा, दो का स्क्वायर तो चार हो जाएगा, बटे अब ये भी सॉल्व करना है। अब मेरे पास तो जगह नहीं है, मेरे पास जगह नहीं है, पर जगह मैं बनाने की कोशिश करता हूँ, ये लो बटे। अब देखो यहाँ पे लघुत्तम निकालूंगा तो लघुत्तम ये आएगा, ये। अब यहाँ पे भी फॉर्मूला लग रहा है a minus b a plus b का फॉर्मूला लग रहा है, a minus b a plus b, तो इसका लघुत्तम क्या आ जाएगा, इसका लघुत्तम क्या आएगा बताऊँ, इसका लघुत्तम आने वाला है a minus b a plus b, तो इसका लघुत्तम आ जाएगा एक्स स्क्वायर मतलब a square minus b square. Formula बस लगाया भाई, a minus b a plus b का फॉर्मूला लगाया तो a square minus b square होता है, ए की जगह एक्स है और बी की जगह दो है तो दो का स्क्वायर चार हो जाएगा। लघुत्तम निकाला मैं तो इसका लघुत्तम क्या आएगा, एक्स स्क्वायर माइनस फोर, तो यहाँ पे लघुत्तम निकाला तो क्या हो जाएगा ये एक्स स्क्वायर माइनस फोर और ये जो बचा वो minus minus x minus one x plus one. Sorry यहाँ पे आप लोगों को थोड़ा सा जगह की कमी हो गई होगी, इधर मैं मिटा के फिर से लिख देता हूँ, ठीक है। इसके आगे का फिर से मैं लिखता हूँ, इसके आगे का फिर से नहीं, इसी को ही लिख देता हूँ, चलो कोई बात नहीं। तो इसको मैं मिटा दूँ, चलिए इसको मैं रफ करता हूँ, इसको मैं रफ करता हूँ। मेरा ऐसे रफ करने का मन नहीं है, मैं बोला इसको रफ करने का मन नहीं है क्योंकि मेरे को भरा भरा अच्छा लगता है, चीज़ें भरी भरी चीज़ें अच्छी लगती है, पर क्या करें अब मिटाना पड़ेगा। कभी कभी क्या हो जाता है, ऐसा हो जाता है लाइफ में कि जो हम नहीं चाहते वो भी करना पड़ जाता है। तो ठीक है, ये क्या है आप लोगों को पूरा क्लियर है कैसे आया। चलो तो मैं फिर से नहीं लिख रहा हूँ, मैं फिर से नहीं लिख रहा हूँ, मैं फिर से नहीं लिख रहा हूँ, इसके आगे का सॉल्व करता हूँ। तो देखो क्या है, क्या है, आप लोग अच्छे स्टूडेंट हो, आप लोग ये समझ जाओगे। अब मैं क्या कर रहा हूँ, ब्रैकेट ओपन कर रहा हूँ, तो एक्स स्क्वायर ये हो गया x square, okay sir, x square plus two x minus x, two x में एक्स गया कितना हो जाएगा प्लस एक्स, दो में एक गया एक बचता है, फिर क्या है माइनस टू, ये माइनस टू, उसके बाद क्या है प्लस, प्लस ये हो जाएगा x square x square minus two x plus x minus x हो जाएगा, माइनस एक्स माइनस एक्स, और यहाँ पे क्या है माइनस टू, यहाँ पे क्या है माइनस टू। ध्यान से देखो कुछ गड़बड़ी तो नहीं हुई, कुछ गड़बड़ी तो नहीं हुई, ध्यान से देखो। आ, सब सही जा रहे हैं हम लोग, सब सही जा रहे हैं। एक्स से एक्स कैंसिल हो जाएगा, अच्छा हाँ सब सही है, बस ध्यान से देखते रहना। बटे में क्या है, बटे में है x square, x square minus four, x square minus four upon, upon क्या है एक्स स्क्वायर माइनस फोर। देखो यहाँ पे मैं ब्रैकेट अभी ओपन करूंगा ना थोड़ी देर में, ये माइनस, ये माइनस, यहाँ पे क्या है एक्स माइनस वन और यहाँ पे है x, x plus one, x plus one, ठीक है। अभी ध्यान से देखते रहना, बटे बटे x square minus four is equal to क्या है, इज इक्वल टू यहाँ पे वन कर लो भाई, इज इक्वल टू वन कर लो, इज इक्वल टू है वन। अगर ध्यान से देख रहे होगे तो ये और ये कट गया, ये और ये कट गया। अब देखो क्या बचा है, इसको देखते हैं क्या बचा है, देखते हैं। और कुछ कट रहा है क्या यहाँ पे से, एक्स से एक्स कट गया, एक्स से एक्स कट गया, तो देखो यहाँ पे एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर हो गया टू एक्स स्क्वायर और माइनस टू माइनस टू हो गया माइनस फोर। अब यहाँ पे भी देखो कुछ क्रियाकलाप करते हैं हम लोग, x square minus four minus, अब इसको गुणा कर रहा हूँ, इसमें मैं गुणा कर रहा हूँ, इसमें फॉर्मूला लगेगा, अरे फॉर्मूला लग गया यार इसमें तो, a minus b a plus b, a minus b a plus b, तो ये हो जाएगा a square a square a square minus b square minus b square is equal to one. अब और ब्रैकेट ओपन करता हूँ, two x square minus four, यहाँ पे हो जाएगा x square minus four minus x square. देखो माइनस जब ब्रैकेट के अंदर जाता है तो साइन चेंज कर जाता है, और ऐसे भी सोच सकते हो कि यहाँ पे प्लस है तो माइनस और प्लस क्या होते हैं माइनस, और माइनस और माइनस क्या हो जाएगा प्लस, माइनस और माइनस हो जाएगा प्लस इज इक्वल टू वन। तो यहाँ पे देखो एक्स प्लस ये धन में है एक्स स्क्वायर और ये ऋण में है तो ये कट जाएगा, तो यहाँ पे क्या बचा two, two x square minus four upon minus चार प्लस तीन, माइनस चार और प्लस तीन माइनस तीन होगा, माइनस तीन होगा इज इक्वल टू वन। अब मैं इस माइनस तीन भाग में तो इसको गुणा कर देता हूँ यहाँ पे, तो इसको इधर भेज देता हूँ, तो ये हो जाएगा two x square minus four, एक गुणा माइनस तीन माइनस तीन हो जाएगा, तो ये हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर। अब इसको माइनस चार को उधर भेज रहा हूँ तो ये हो जाएगा उधर जाके प्लस चार, तो क्या हो जाएगा two x square is equal to एक हो जाएगा, माइनस तीन प्लस फोर क्या होता है एक। तो फाइनली मेरा आंसर क्या आने वाला है एक्स स्क्वायर, ये देखो ये टू है, ये टू गुणा में है तो उधर जाके भाग में हो जाएगा तो एक बटा दो। तो आंसर क्या आएगा एक्स इज इक्वल टू, देखो एक्स स्क्वायर है तो दो वैल्यू आएगी, तो यहाँ पे मैं क्या करूंगा plus minus under root one by two, ठीक है। दोनों पक्षों में एक बटे दो का मैं भाग किया और एक बटे दो का मैं गुणा किया, या रफ लैंग्वेज में इधर बोलते हैं कि वर्गमूल इधर जाके अंडर रूट में हो जाएगा। तो ये मेरा फाइनली एक्स की वैल्यू आई, ये फाइनली मेरा एक्स का वैल्यू आया। प्लस माइनस क्यों लगाया, क्योंकि यहाँ पे एक्स स्क्वायर है, एक्स स्क्वायर है तो मतलब एक्स की दो वैल्यू होगी, तो प्लस माइनस हम लोग लगाएंगे भाई। तो ये हो गया प्लस माइनस एक्स, तो एक बार एक्स की वैल्यू वो under root one by two आएगी और एक बार एक्स की value minus under root one by two आएगी, तो एक्स की हमारे को दो वैल्यू मिली। तो ये ऐसा बेसिक कैलकुलेशन बताया। तो चलो अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अभी अगला क्वेश्चन ना, अगला क्वेश्चन मैं थोड़ा सा सॉल्व करूंगा क्योंकि अगला क्वेश्चन ऐसा है, सॉरी अगला क्वेश्चन बोल रहा हूँ, ये वाला क्वेश्चन ऐसा है जो मैं पहले आप लोगों को सॉल्व करा चुका हूँ, ठीक है। तो आप लोगों को जस्ट हिंट दूंगा। देखो आप लोग को सिद्ध करना है कि इतना बराबर इतना है, तो लेफ्ट हैंड साइड हम लोग लेते हैं। चलो ठीक है, अब ये क्वेश्चन बताऊं कैसा है कि शुरू में ना लेफ्ट हैंड साइड नहीं लेंगे, शुरू में लेफ्ट हैंड साइड नहीं लेंगे, जो है उसको चलते चलाएंगे। तो देखो क्या है, sine inverse, sine inverse three by five, three by five minus sine inverse eight by seventeen, eight by seventeen is equal to cos inverse eighty four by eighty five. देखना किस कौन से नंबर का क्वेश्चन है। तो यहाँ पे मैं क्या मान लिया, इसको ए मान लेता हूँ और इसको बी मान लेता हूँ। तो क्या हो जाएगा, साइन इनवर्स, साइन इनवर्स तीन बटा पाँच बराबर ए, बराबर ए, यहाँ पे माना करके लिख दो, माना, ठीक है। तो साइन ए क्या हो जाएगा, साइन ए हो जाएगा तीन बटा पाँच, तीन बटा पाँच। सिमिलरली इसको मैं माना साइन इनवर्स, साइन इनवर्स आठ बटा सत्रह को मैं मान लेता हूँ बी। अब तो साइन बी क्या हो जाएगा यार, साइन बी हो जाएगा आठ बटे सत्रह, आठ बटे सत्रह हो जाएगा। तो ठीक है, अब ध्यान से देखते रहना, इसको तो मैं ए मान लिया तो ये हो जाएगा ए माइनस, इसको मैं बी मान लिया बी, और यहाँ पे क्या है कॉस इनवर्स चौरासी अपॉन पचासी, ठीक है। दोनों पक्षों में कॉस का मैं मल्टीप्लाई कर दूंगा तो ये हो जाएगा कॉस ए माइनस बी, और कॉस से कॉस इनवर्स रफली कट गए तो ये बचेगा 84 बाई एट्टी फाइव। अब मेरा एक्चुअल क्वेश्चन ये हो गया, एक्चुअल क्वेश्चन ये हो गया। अब मैं लेफ्ट हैंड साइड से राइट हैंड साइड में प्रूफ करूंगा। तो left hand side, left hand side क्या है, cos A minus cos B, cos A minus sorry cos A minus B है, तो कॉस ए माइनस बी, वहां पे याद है साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला लगा था, यहाँ कॉस ए माइनस बी। देखो कॉस ए माइनस बी का क्या फॉर्मूला होता है, cos A into cos B into cos B, यहाँ माइनस है ना तो अपोजिट लगता है कॉस के केस में, माइनस है तो प्लस लगेगा, और ये sine A into sine B. अब आप लोग ध्यान से देखो हमारे पास किसकी वैल्यू है, साइन ए की वैल्यू और साइन बी की वैल्यू है, मतलब कि साइन ए की वैल्यू है और साइन बी की वैल्यू है। तो कॉस ए और कॉस बी की वैल्यू मेरे को चाहिए, तो देखो कैसे करेंगे। तो ये होता है मेरे पास sine inverse sorry sine square A plus cos square, cos square B is equal to होता है वन। मेरे को किसकी वैल्यू चाहिए, कॉस ए की वैल्यू चाहिए, कॉस ए की वैल्यू चाहिए। अच्छा बी के टर्म में निकाला हूँ ना, बी के टर्म में निकाला हूँ, ठीक है। तो मैं पहले कॉस बी की वैल्यू निकाल रहा हूँ, तो यहाँ पे मैं पहले कॉस बी की वैल्यू निकाल रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे मैं कॉस को बी के टर्म में लिख लिया हूँ। क्लियर है क्या? तो कॉस बी की वैल्यू है ना, तो ये हो जाएगा cos square B one minus, इसको उधर भेज दिया तो ये हो जाएगा साइन स्क्वायर ए। अब मेरे को तो कॉस बी की वैल्यू चाहिए और यहाँ कॉस स्क्वायर है तो इसको क्या कर दूंगा, ये हो जाएगा कॉस बी और ये हो जाएगा वर्गमूल वन माइनस Sine square A. Similarly cos A की वैल्यू आएगी, सिमिलरली कॉस ए की वैल्यू आएगी, तो कॉस ए की वैल्यू यहाँ पे, यहाँ पे सब सही जा रहे हैं, सॉरी यहाँ पे देखो एक गलत कर लिया हम लोग, यहाँ पे भी बी करेंगे हम लोग, यहाँ पे, यहाँ पे बी करेंगे, चलो कोई दिक्कत नहीं, हो गया हो गया हो गया। तो देखो ये हो जाएगा साइन ना, हम्म, हाँ ये साइन स्क्वायर थीटा, थीटा की जगह मैं बी लिखा, और ये हो गया कॉस स्क्वायर थीटा, थीटा की जगह मैं बी लिखा, तो ये हो जाएगा cos square B is equal to under root, sorry under root अभी नहीं आएगा, one minus one minus sine square B. अब हो जाएगा cos B is equal to under root one minus sine square B. अब ए के लिए भी वैसी होगा, बस बी की जगह क्या डाल दो, ए डाल दो, तो कॉस ए हो जाएगा under root one minus sine square A, sine square A. तो आपके पास इसकी वैल्यू आ जाएगी, इसकी वैल्यू आ जाएगी। तो आप लोग का होमवर्क है, आप लोग क्या करोगे, ये मैं यहाँ पे वैल्यू लिख देता हूँ, one minus one minus sine square A हो जाएगा कॉस ए की वैल्यू, और यहाँ कॉस बी की value one minus sine square B हो जाएगा, प्लस साइन ए की वैल्यू मालूम है आपको, साइन ए की वैल्यू है three by five, sine A की वैल्यू है three by five into sine B की वैल्यू है eight by seventeen, eight by seventeen. आप लोग को जस्ट साइन ए की वैल्यू पुट करना है, साइन बी की वैल्यू पुट करना है, उन दोनों का स्क्वायर में है, और इसको फिर सॉल्व करते जाओगे तो आप लोग को फाइनली आंसर क्या लाना है, प्रूफ क्या करना है, 84 अपॉन 85। तो आगे का आप लोग का है homework, H O M E W O R K, homework है। तो अगर आप लोग कर दोगे तो अपने लिए मस्त स्माइली फेस बना लेना, और अगर ये नहीं बना तो कमेंट करके बताना, मैं इसका सॉल्यूशन दूंगा। या आज का लास्ट क्वेश्चन, आज का लास्ट क्वेश्चन सरलतम रूप में लिखिए। अब क्वेश्चन क्या बोला है, सरलतम रूप में लिखिए। सरलतम रूप में लिखने का मतलब क्या होता है, जब आपको कोई बड़ा सा ऐसा टर्म दे दिया है तो उसको आप जितना सिंप्लीफाई करके छोटा कर सकते हो उसको आपको छोटा करना है। तो चलो इसी को मैं करता हूँ, फिर ये लेक्चर खत्म हो जाएगा, ये अध्याय भी खत्म हो जाएगा। तो हम लोग को दिया क्या है, देखो हल, हल दिया क्या है, tan inverse, tan inverse under root, under root one minus sorry one plus x square minus one upon, upon यहाँ पे ना, अपॉन इतने में, ओके, अपॉन एक्स। क्लियर है क्या, क्लियर है क्या? यहाँ पे कैपिटल एक्स है तो यहाँ पे भी कैपिटल एक्स ले लेते हैं हम लोग, है ना, कैपिटल एक्स है तो यहाँ पे भी कैपिटल एक्स ले लेते हैं, ये, ये लो एक्स इसका, ये लो। अब देखो ध्यान से देखना, जब ऐसा कभी आता है सरलतम रूप में लिखिए तो यहाँ पे क्या है, कौन सा ट्रिग्नोमेट्री है, टेन वाला है, तो आप एक्स की जगह ना टेन, टेन पुट करिए, एक्स की जगह क्या पुट करिए, टेन एक्स पुट कर दो, एक्स की जगह टेन एक्स पुट कर दो। तो मैं थीटा के रूप में कर देते हैं। चलो मैं x को माना टेन थीटा, ये लो x को मैं मान लिया टेन थीटा। अगर यहाँ पे कॉस दिया रहता ना तो x की जगह x की जगह कॉस थीटा लिख देते, ठीक है। तो अभी क्या है यहाँ पे तो टेन टेन है हमारा, तो हम लोग x की जगह में टेन थीटा रख दिए। तो यहाँ पे जहाँ जहाँ पे भी जहाँ जहाँ पे भी x है वहाँ मैं टेन थीटा रखता हूँ, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा one plus tan square theta, क्योंकि ये एक्स स्क्वायर है, minus one upon upon x की जगह क्या रख दो टेन थीटा, ठीक है। अब देखो एक सूत्र यहाँ पे लगने वाला है, एक सूत्र लगने वाला है। क्या सूत्र लगने वाला है कि sec square theta, sec square theta minus tan square theta is equal to होता है वन। यहाँ पे हमारा क्या है one plus tan square theta, तो इसको उधर भेज दूंगा तो ये हो जाएगा one plus tan square theta is equal to sec square theta, sec square theta. ये हो गया भाई, चूंकि मैं लिख दो फॉर्मूला होता है। तो one plus tan square theta की जगह मैं सेक स्क्वायर थीटा लिख सकता हूँ, ठीक है। तो फॉर्मूला देखो कभी भी कहीं भी लग जाता है ना। तो ये हो गया टेन इनवर्स, टेन इनवर्स इस अंडर रूट, ये one plus tan square theta की जगह मैं लिख रहा हूँ सेक स्क्वायर थीटा, ये sec square theta minus one upon, upon ये सिर्फ थीटा में ही है ना, ये जो अपॉन है ये पूरा टेन इनवर्स में नहीं है, ये यहाँ तक है अपॉन, ये ऐसे कर लेते हैं, ये ये लो, ठीक है। यहाँ पे भी मैं ऐसा कर लेता हूँ, ये तो यहाँ पे क्या है टेन थीटा, टेन थीटा। तो ध्यान से देखेंगे इस ये स्क्वायर से वर्गमूल कैंसिल हो गया, तो क्या बचा मेरे पास टेन इनवर्स, ये हो जाएगा sec theta minus one upon tan theta, tan theta. देखो अब सरलतम रूप में हम लोग को व्यक्त करना है, तो जितना छोटा हो सकता है उतना छोटा करना है। तो अब देखो अब इसको और क्या कर सकता हूँ मैं, ध्यान से देखना और क्या कर सकता हूँ। मेरे को मालूम है चूंकि ये टेन थीटा, टेन थीटा होता है sine theta, sine theta by cos theta, और ये सेक थीटा क्या होता है, सेक थीटा होता है वन अपॉन कॉस थीटा। अब वैल्यू पुट कर दे रहा हूँ, वैल्यू पुट कर रहा हूँ। देखो पहली पहली बार करोगे तो लगेगा कितना सूत्र हो रहा है, ऐसा कुछ नहीं है, यही यही सूत्र बार बार यूज होते हैं, इसलिए ऐसा सूत्र को मैं को का कुछ क्वेश्चन लिया, ऐसे सूत्र का क्वेश्चन लिया कि जो मुख्यतः क्वेश्चन पूछे जाते हैं पेपर में। तो चलो अब मैं इन लोग की वैल्यू रखता हूँ ना, तो इन लोग को अभी थोड़ा सा हटा देता हूँ, फिर ना जगह नहीं बचता। और मेरे पास क्या है, बोर्ड इतना बड़ा नहीं है कि पूरा क्वेश्चन यहाँ पे मैं कर लूँ। चलिए तो यहाँ पे देखो अब मैं इसकी ना वैल्यू रख रहा हूँ, ठीक है। तो ये हो जाएगा टेन इनवर्स सेक थीटा की जगह मैं लिख दूंगा one by cos theta, one by cos theta minus one, और टेन थीटा की जगह sine theta minus cos theta. क्योंकि मेरे को सरलतम रूप में लिखना है ना, तो देखना छोटा वैल्यू कैसे लेके आऊँगा और क्यों रखा मैं बताऊंगा। तो यहाँ पे एलसीएम आ जाएगा कॉस थीटा, कॉस थीटा ये हो जाएगा one minus cos theta, okay. अब देखो ये हो जाएगा sine theta upon cos theta, upon cos theta. तो अगर ध्यान से देख रहे होगे तो cos theta cos theta cancel हो गया, तो क्या आ जाएगा tan inverse, tan inverse one minus cos theta Upon sine theta, upon sine theta. यहाँ तक गणित क्लियर है क्या? यहाँ तक बोलो भाई क्लियर है क्या? अब देखो सरलतम रूप में, तो इससे तो इजी रूप आ गया ना, इससे तो इजी रूप आ गया कि एक एक टर्म कट गया, ठीक है। तो ठीक है, अब मैं क्या कर रहा हूँ, इसको और छोटा कर सकता हूँ, इसको और छोटा कर सकता हूँ। देखो कैसे, इसमें फिर फॉर्मूला लगेगा, ये इसको थ्री स्टार डालो ना, बहुत बार ये यूज होगा। यहाँ पे कभी कॉस दे देता है, कभी साइन दे देता है, पाँच साल का पेपर देखना बहुत बार आया है। अब देखो वन माइनस कॉस थीटा और साइन थीटा का यहाँ पे फॉर्मूला लगेगा, तो फॉर्मूला बता रहा हूँ, ध्यान से देखते रहना। देखो cos two theta, cos two theta का दो ठो तीन फॉर्मूला होता है, पर अभी दो फॉर्मूला मैं बता रहा हूँ। ये होता है, देखो दो को सामने ले आओ, दो को ऊपर ले आओ, तो ये क्या हो जाएगा टू कॉस स्क्वायर थीटा, फिर माइनस वन कर दो। उसके बाद क्या करना है, दो को सामने दो को ऊपर ले आओ, लेकिन अब साइन का फंक्शन लगाऊंगा, तो two sine square theta minus one. इसमें देखो दो है ना, ये दो को सामने ले आया, ये देखो दो को सामने ले आया और दो को ऊपर कर दिया, ये देखो दो को ऊपर कर दिया, तो ये दो फॉर्मूला है। अब ये दो फॉर्मूला को देखो ध्यान से, यहाँ पे अगर दो थीटा है ना तो यहाँ पे देखो एक थीटा है, यहाँ पे दो थीटा है तो यहाँ पे देखो एक थीटा है। कहने का मतलब ये है कि यहाँ पे जो हमारा एंगल होता है और यहाँ पे जो एंगल होता है इसका हाफ होता है। तो अगर मैं यहाँ पे लिखूं कि कॉस थीटा कॉस थीटा, तो थीटा का आधा क्या होगा, theta by two, theta by two. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, two cos cos square theta by two minus one is equal to, ये दूसरा फॉर्मूला क्या बनेगा, two sine square theta by two. यहाँ पे कुछ मिस्टेक हुआ क्या? ओके, यहाँ पे देखना एक फॉर्मूला में थोड़ा सा मिस्टेक है, यहाँ पे वाला, यहाँ पे वाला है ना, यहाँ पे बताऊँ क्या होता है, यहाँ पे होता वन माइनस हो जाता two sine square theta. Okay, तो यहाँ पे जो दूसरा फॉर्मूला हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, one minus two sine square theta by two. कुछ नहीं है, बस यहाँ पे जो रहता है ना एंगल हमारा उसका हाफ रहता है। तो मैं ऐसा क्यों किया, तो ध्यान से अगर मैं देखा तो यहाँ पे ना मेरे पास टू थीटा नहीं है, सिर्फ थीटा है, टू थीटा नहीं है, सिर्फ थीटा है, इसलिए मैं ये वाला भी फॉर्मूला बताया और ये मेन फार्मूला आप लोगों को बताया, इस मेन फार्मूला से ये आया है। तो आप लोग ध्यान से देखो, हम लोग को वैल्यू क्या है, वन माइनस कॉस थीटा की वैल्यू है, वन माइनस कॉस थीटा की वैल्यू है। तो कैसे करें, ये वाले फॉर्मूला से आएगा, ये भी कॉस थीटा का फॉर्मूला है ना, और ये कॉस टू थीटा का फॉर्मूला है, दो फॉर्मूला मैं आप लोगों को बताया। तो यहाँ पे देखो हम लोग को क्या लाना है, one minus cos theta, one minus cos theta. तो वन माइनस कॉस थीटा ये सेकंड वाले फॉर्मूला से आ जाएगा, वन माइनस कॉस थीटा। तो देखो ये वन कॉस थीटा को उधर भेज रहा हूँ, minus sine square theta by two को इधर भेज रहा हूँ, तो ये हो जाएगा वन माइनस कॉस थीटा, और इस माइनस इसको मैं इधर भेजा और इसको मैं इधर भेजा, तो ये हो जाएगा two sine square sine square theta by two. तो मेरे पास इसको डायरेक्ट फॉर्मूला याद करते हैं, one minus cos theta is equal to two sine square theta by two. पर मैं आप लोगों को ये सब करके बताया कैसे आ रहा है, ताकि आप लोगों को सिर्फ एक ही फॉर्मूला याद करना पड़े और इसके बेस में आप लोग सब कर लो। तो इसकी वैल्यू तो निकाल लिया मैं, इसकी वैल्यू मैं निकाल लिया।
ये tan inverse tan inverse one minus cos theta होता है two sine square theta by two, two sine square theta by two. अब देखो नीचे क्या आया, साइन थीटा, इसका भी एक फॉर्मूला होता है। देखो अकेला साइन थीटा इसमें नहीं मिले जाएगा, है ना। तो देखो साइन थीटा की वैल्यू क्या होती है, तो देखो sine two theta, sine two theta होता है two sine theta into cos theta, ठीक है। यहाँ पे भी वही केस है, यहाँ पे दो थीटा है तो यहाँ पे उसका आधा होता है। हमारे पास है साइन थीटा, तो देखो यहाँ पे साइन थीटा की वैल्यू क्या होगी, टू साइन इस थीटा का आधा, अगर ये एक थीटा है तो उसका आधा theta by two into cos theta by two. सारा खेल फॉर्मूले का है, सारा खेल फॉर्मूले का है। तो यहाँ पे साइन थीटा की जगह मैं क्या रखूंगा, two sine theta by two cos theta by two, two sine sine theta by two cos theta by two, ये आ गया। अब ध्यान से देखो sine theta by two sine theta by two cancel हो गया, तो ये हो जाएगा टेन इनवर्स टू और यहाँ पे क्या बचा two cos theta by two. ये दो से दो भी तो कैंसिल हो गया, ये दो से दो भी कैंसिल हो गया। क्लियर है, क्लियर है। तो यहाँ पे फाइनल मेरा क्या बचा, tan inverse one upon cos theta by two. ये देखो, तो ये और सरलतम रूप में आप क्या करें, हो गया ये आंसर मेरा, ये आंसर, ये आंसर हुआ। यहाँ तक देखो पूरा पूरा मैं बताया यहाँ तक, बोलो कोई दिक्कत है क्या, बताइए आप लोगों को कोई दिक्कत है क्या? कोई भी दिक्कत होगा, one minus cos theta, one minus cos theta का फॉर्मूला वो मैं लिख दिया, वन माइनस कॉस थीटा का मैं फॉर्मूला लिख दिया, ठीक है। और ये भी बताया साइन थीटा का फॉर्मूला क्या होता है। फिर फाइनली कुछ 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 तो कटा, कुछ कुछ तो कटा। अरे यहाँ पे ध्यान से देखना, ध्यान से देखना, एक मिस्टेक हो गया हम लोग से, बताऊँ क्या मिस्टेक हो गया वैल्यू पुट करते समय। वन माइनस कॉस थीटा होता है two sine square theta by two, two sine square theta by two, मतलब यहाँ पे स्क्वायर होगा, यहाँ पे स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पे साइन थीटा बाई टू से एक साइन थीटा बाई टू कटा, लेकिन साइन थीटा बाई टू एक ठो बचेगा। तो यहाँ पे, यहाँ पे देखो, यहाँ पे ऑप्शन से थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, तो यहाँ से आप लोग पकड़ के रखना कि यहाँ पे मिस्टेक हो, हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे sine square theta by two मतलब साइन थीटा बाई टू दो ठो है, तो एक साइन थीटा बाई टू से एक साइन थीटा बाई टू कट गया, तो क्या बचेगा टेन इनवर्स, और ये टू से टू यहीं काट दो, तो ये बच जाएगा साइन थीटा बाई टू, और यहाँ पे तो ये दोनों कट गया, तो ये हो जाएगा कॉस थीटा बाई टू। तो देखो sine theta by two cos theta by two tan theta by two हो जाएगा, तो टेन इनवर्स, टेन इनवर्स ये हो जाएगा टेन, ये देखो यहाँ पे लिखाया था ना, यहाँ पे थीटा, यहाँ पे थीटा, यहाँ पे थीटा था, तो यहाँ थीटा बाई टू, तो यहाँ थीटा बाई टू और यहाँ थीटा बाई टू, तो ये टेन थीटा बाई टू होगा। रफली क्या होगा, ये और ये कट जाएगा बोलते हैं, तो हम लोग के पास आया थीटा बाई टू। अब थीटा की वैल्यू शुरू में हम लोग क्या रखे थे, हम लोग याद है ये रखे थे एक्स की वैल्यू टेन थीटा, तो यहाँ से थीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी, tan inverse x, tan inverse x. तो यहाँ पे थीटा की वैल्यू रख दो tan inverse x by two, तो ये हो गया। तो कभी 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 ना कुछ कुछ ह्यूमन एरर हो जाता है, जैसे यहाँ हम लोग स्क्वायर भूल गए तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ये ह्यूमन एरर है। थोड़ा बहुत एरर होता है और आप लोग को दिख जाता है ना कि यहाँ पे एरर है, इसका मतलब आप प्रैक्टिस करे हो, रट के नहीं आए हो, फटाफट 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 कोई रट की रट रुटा के आया तो हो जाता है। मेरे को सिर्फ ये फॉर्मूला याद है और मैं इस फार्मूला से सब फार्मूला बना लेता हूँ। तो ऐसे में ऐसे अपन ना रटना नहीं है, और आप जब रटे नहीं रहते, आप प्रैक्टिस करे रहते हो, तो यहाँ पे मेरे को कुछ लगा कि हाँ यार थोड़ा सा कुछ अटपटा टाइप तो दिख रहा है मेरे को, और फिर फिर से मैं यहाँ पे चेक किया तो पता चला कि हाँ ये स्क्वायर वाला टर्म मैं नहीं लिखा था। तो ये प्रैक्टिस से आता है, रटने से नहीं आता है। तो अगर आप प्रैक्टिस बहुत करते हो और थोड़ा सा आपको जब गलत होता है ना तो आप लोगों को पता चल जाता है कि नहीं यहाँ पे कुछ तो गड़बड़ है दया, है ना, कुछ तो गड़बड़ है दया, एसीपी प्रद्युमन वाली फीलिंग आ जाती है। फिर फिर हम लोग सॉल्व कर लिया और फाइनली हम लोग को पूरा आ गया। तो यहाँ इस ये वाला जो सेशन है आप लोगों को ना थोड़ा सा लगा होगा कि यार क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, ज़िंदगी बर्बाद हो गई है, कैसे करेंगे, इतना सारा फार्मूला आ रहा है, कुछ फार्मूला नहीं है। प्रैक्टिस करोगे तो सब आएगा। और ये फार्मूला मैं जानबूझ के ऐसा क्वेश्चन लिया जिसमें बहुत सारे फार्मूला आ जाए ताकि आप लोग को अप्लाई करना बने। तो ठीक है बच्चों, ये अध्याय मैं खत्म करता हूँ इस वीडियो के साथ। थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए अध्याय के साथ। तब तक अच्छे से पढ़ते रहिए। Bye bye.